आज के इस ऑडियो लेसन में हम सितंबर 2020 के कुछ मुख्य घटनाओं पर एक नज़र डालेंगे। September current affairs की ये तीसरी कड़ी है। विश्व बैंक मानव पूंजी सूचकांक भारत 116वें स्थान पर पहुँचा। 17 सितंबर 2020 को विश्व बैंक ने वार्षिक मानव पूंजी सूचकांक जारी किया। भारत ने वार्षिक मानव पूंजी सूचकांक में 116वां स्थान प्राप्त किया है। सूचकांक पूरी दुनिया में मानव पूंजी के प्रमुख घटकों को मापता है। 2018 में भारत का स्कोर 0.44 था, अब यह 2020 में बढ़कर 0.49 हो गया है। मानव पूंजी सूचकांक में एक सौ चौहत्तर देशों का शिक्षा और स्वास्थ्य डेटा शामिल है। यह दुनिया की आबादी का अंठानवे प्रतिशत कवर करता है। 2019 में भारत एक सौ सत्तावन देशों में से 115वें स्थान पर था। रिपोर्ट में कहा गया है कि एक बिलियन से अधिक बच्चे स्कूल से बाहर हैं। महिलाओं और बच्चों के लिए स्वास्थ्य सेवाओं में महत्वपूर्ण व्यवधान है। कई बच्चों को उनके महत्वपूर्ण टीकाकरण से बाहर सूचीबद्ध किया गया। इस सूचकांक की गणना तीन स्तंभों के आधार पर की जाती है। वे हैं उत्तरजीविता, स्कूल और स्वास्थ्य। स्कूल श्रेणी के तहत सूचकांक की गणना में शिक्षा की मात्रा और गुणवत्ता शामिल है। स्वास्थ्य श्रेणी में अन्य उत्तरजीविता दर और बच्चों का स्वस्थ विकास शामिल है। मानव पूंजी सूचकांक संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा जारी किया जाता है। दूसरी ओर विश्व बैंक द्वारा मानव विकास सूचकांक जारी किया जाता है। मानव पूंजी स्वास्थ्य को मापने के लिए स्टंटिंग दर और उत्तरजीविता दर का उपयोग किया जाता है। मानव विकास सूचकांक में प्रति व्यक्ति आय का उपयोग किया जाता है, लेकिन इसे मानव पूंजी सूचकांक में शामिल नहीं किया गया है। वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक शिखर सम्मेलन 2020 वैभव। वर्चुअल वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक शिखर सम्मेलन यानी कि वैभव का उद्घाटन 2 अक्टूबर 2020 को माननीय प्रधानमंत्री द्वारा किया जाएगा। यह शिखर सम्मेलन लगभग एक महीने के विचार विमर्श सत्र के बाद होगा, जो कि 3 अक्टूबर से 25 अक्टूबर 2020 तक चलेगा। इसे एक वेबिनार के माध्यम से शोधकर्ताओं के बीच आयोजित किया जाएगा। यह साइंस एंड टेक्नोलॉजी और एकेडमिक ऑर्गेनाइजेशंस ऑफ इंडिया की एक पहल है, ताकि विचार प्रक्रिया, प्रथाओं और अनुसंधान व विकास संस्कृति पर विचार विमर्श किया जा सके। इस पहल का उद्देश्य उभरती और चल रही चुनौतियों को हल करने के लिए वैश्विक भारतीय शोधकर्ता की विशेषज्ञता और ज्ञान का उपयोग करने के लिए व्यापक रोडमैप प्रस्तुत करना है। यह भारत में शिक्षाविदों और वैज्ञानिकों के साथ सहयोग और सहयोग उपकरणों को प्रतिबिंबित करेगा। यह वैश्विक पहुँच के माध्यम से देश में ज्ञान और नवाचार का एक पारिस्थितिकी तंत्र बनाने के प्रयास करेगा।
इस शिखर सम्मेलन का उद्देश्य सतत विकास के लिए एक तत्व के रूप में भारत में शिक्षा, अनुसंधान और उद्यमशीलता को आगे बढ़ाने के लिए मैकेनिज्म प्रस्तुत करेगा। यह सभी साइंस एंड टेक्नोलॉजी और शैक्षणिक संगठनों का एक संयुक्त प्रयास है। यह शिखर सम्मेलन एनआरआई वैज्ञानिकों के लिए है, जो भारतीय मूल वैश्विक दृष्टिकोण और अनुभव के साथ आत्मनिर्भर भारत पहल में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। इस शिखर सम्मेलन का आयोजन एनआरआई वैज्ञानिकों को एक मंच पर लाने के लिए किया जाएगा, ताकि भारत में साइंस एंड टेक्नोलॉजी बेस को मजबूत करने के लिए सहयोग तंत्र और तरीकों पर बहस की जा सके। यह उनके अनुभवों और विविध शैक्षणिक संस्कृतियों की दक्षता को एक साथ लाएगा और इस तरह आत्मनिर्भर पहल को मजबूत करेगा। यह अटल इनोवेशन मिशन में नए आयाम भी जोड़ेगा। राज्यसभा ने महामारी रोग संशोधन विधेयक 2020 पारित किया। राज्यसभा ने 19 सितंबर 2020 को महामारी रोग संशोधन विधेयक 2020 पारित किया है। यह महामारी रोग अधिनियम अठारह में संशोधन करता है। अब इसमें स्वास्थ्य सेवा कर्मियों के लिए सुरक्षा शामिल होगी, जो महामारी रोगों का मुकाबला कर रहे हैं। इस तरह के रोगों के प्रसार को रोकने के लिए यह विधेयक केंद्र सरकार की शक्तियों का विस्तार भी करता है। विधेयक महामारी रोग अध्यादेश की जगह लेता है, जिसे अप्रैल 2020 में प्रख्यापित किया गया था। यह किसी भी स्वास्थ्य सेवा कर्मी के जीवन को नुकसान, चोट चोट या खतरे को एक संज्ञेय और गैर जमानती अपराध बनाता है। ऐसे मामलों में तीन महीने से पाँच साल तक की कैद और पचास हज़ार रुपये से लेकर दो लाख रुपए तक के जुर्माने का प्रावधान है। यह विधेयक स्वास्थ्य सेवा कर्मियों को उन व्यक्तियों के रूप में परिभाषित करता है, जिन्हें महामारी से संबंधित ड्यूटी पर होने के दौरान महामारी का खतरा होता है। बिल के अनुसार स्वास्थ्य सेवा कर्मियों में शामिल है सार्वजनिक और नैदानिक स्वास्थ्य सेवा प्रदाता। इनमें डॉक्टर और नर्स भी शामिल हैं। रोग के प्रकोप के खिलाफ रोकथाम के उपाय करने के लिए सशक्त व्यक्ति, राज्य सरकार द्वारा नामित कोई भी व्यक्ति। विधेयक स्वास्थ्य सेवा कर्मियों के खिलाफ किए गए हिंसा के कार्य को परिभाषित करता है। रहने या काम करने की स्थिति पर उत्पीड़न, नुकसान, चोट या उनके जीवन के लिए खतरा, कर्तव्यों को निर्वहन में रुकावट, स्वास्थ्य सेवा कर्मियों की संपत्ति या दस्तावेजों को नुकसान या क्षति। अपराध करने वाले व्यक्तियों को स्वास्थ्य सेवा कर्मियों को मुआवजा देना होगा। विधेयक के तहत पंजीकृत मामलों की जाँच इंस्पेक्टर के पद से ऊपर के पुलिस अधिकारी द्वारा की जाएगी। एफआईआर की तारीख से 30 दिनों के भीतर जाँच पूरी होनी चाहिए। एक वर्ष के भीतर जाँच या परीक्षण का निष्कर्ष निकाला जाना चाहिए। यह केंद्र सरकार को निम्नलिखित को विनियमित करने की शक्ति देता है। किसी भी बंदरगाह पर जाने या पहुँचने वाले किसी जहाज़ का निरीक्षण, किसी भी प्रकोप के दौरान बंदरगाह से यात्रा करने के इच्छुक किसी भी व्यक्ति को हिरासत में लेना। इस प्रकार इस कानून का उद्देश्य स्वास्थ्य सेवा कर्मियों के खिलाफ हिंसा के प्रति शून्य सहिष्णुता का वातावरण बनाना है।
विश्व अल्जाइमर दिवस 21 सितंबर। विश्व भर में 21 सितंबर को विश्व अल्जाइमर दिवस मनाया जाता है। यह दिन न्यूरोलॉजिकल स्थिति, अंतर्निहित कारणों, लक्षणों और इसके प्रबंधन के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। यह महीना जागरूकता बढ़ाने, शिक्षित करने, समर्थन देने और डिमेंशिया से संबंधित कलंक को नष्ट करने के लिए एक वैश्विक अवसर है। विश्व अल्जाइमर माह की theme let us talk about dementia है। सितंबर 2020 नौवां विश्व अल्जाइमर माह है। यह अभियान 2012 में शुरू किया गया था। प्रत्येक तीन में से दो लोग मानते हैं कि उनके संबंधित देशों में डिमेंशिया की बहुत कम या कोई समझ नहीं है। हालाँकि विश्व अल्जाइमर माह का प्रभाव बढ़ रहा है, लेकिन इससे संबंधित कलंक और गलत जानकारी अभी भी एक वैश्विक समस्या है। डिमेंशिया इंडिया रिपोर्ट 2010 के अनुसार भारत में डिमेंशिया से प्रभावित लोगों की संख्या 3.7 मिलियन थी। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि यह संख्या 2030 तक छिहत्तर लाख तक बढ़ जाएगी। डिमेंशिया विश्व स्तर पर एक सबसे बड़ी चुनौतियों में से एक है। दुनिया भर में लगभग 50 मिलियन लोग डिमेंशिया से प्रभावित हैं, इसलिए इस चुनौती से निपटने के लिए अल्जाइमर माह लोगों को एक साथ काम करने, सहयोग करने के लिए प्रेरित करता है। इसलिए अल्जाइमर सोसाइटी वैश्विक अनुसंधान और अभियान पर भागीदारों के साथ काम कर रही है। अल्जाइमर एक न्यूरोलॉजिकल विकार है जो स्मृति हानि, सोच कौशल और व्यवहार की समस्याओं का कारण बनता है। स्मृति हानि और भ्रम इस विकार से जुड़े मुख्य लक्षण है। हालाँकि इस बीमारी का कोई उचित इलाज नहीं है, लेकिन दवा और प्रबंधन रणनीतियों से स्थिति में सुधार किया जा सकता है। बिहार में घर तक फाइबर योजना लॉन्च की गई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 21 सितंबर 2020 को बिहार में नौ राजमार्ग परियोजनाओं और घर तक फाइबर योजना की शुरुआत की है। घर तक फाइबर योजना के तहत घरों में ऑप्टिकल फाइबर सेवाएँ प्रदान की जाएँगी। हाईवे परियोजनाओं में 350 किलोमीटर सड़क का निर्माण किया जाएगा। 14,250 करोड़ रुपए की लागत से सड़कें बनाई जाएँगी। इन सड़कों से बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश के लोगों के बीच संपर्क बेहतर होगा। प्रधानमंत्री ने 2015 में बिहार राज्य के लिए विशेष पैकेज की घोषणा की थी। इस पैकेज में चौवन हज़ार सात सौ करोड़ रुपए की 75 परियोजनाएँ शामिल थी। इन 75 परियोजनाओं में से 13 परियोजनाएँ पूरी हो चुकी हैं, जबकि 38 कार्यान्वयन के स्तर पर हैं। इस परियोजना को घर तक फाइबर योजना के तहत इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा लागू किया जाना है। यह राज्य में पैंतालीस हज़ार नौ सौ पैंतालीस गाँवों को जोड़ेगा। इस प्रकार यह परियोजना डिजिटल क्रांति को बिहार के सुदूर इलाकों तक भी पहुँचा सकती है।
गाँव और ग्रामीण क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए हर घर में ऑप्टिकल फाइबर सक्षम इंटरनेट कनेक्शन प्रदान करने के लिए यह योजना शुरू की गई है। पीएम मोदी ने चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के भाषण में कहा था कि इस योजना के तहत 2014 के बाद डेढ़ लाख से अधिक ग्राम पंचायतों को ऑप्टिकल फाइबर कनेक्शन मिले हैं। यह योजना भारत नेट कार्यक्रम के तहत डिजिटल कनेक्टिविटी सुनिश्चित करती है। डिजिटल इंडिया कार्यक्रम डिजिटल क्रांति लाने के लिए देश में digital locker system, Bharat net, राष्ट्रीय छात्रवृत्ति पोर्टल, ऑनलाइन पंजीकरण प्रणाली आदि की पहल शुरू की है। भारत सरकार ने कार्यक्रम के तहत पूरे देश भर में डिजिटल विलेज बनाने की योजना बनाई है। एयरबस 2035 तक दुनिया का पहला वाणिज्यिक हाइड्रोजन विमान लॉन्च करेगी। 21 सितंबर 2020 को विमानन कंपनी एयरबस ने पहले शून्य उत्सर्जन वाणिज्यिक विमान के लिए तीन कॉन्सेप्ट को लॉन्च किया। उनका यह विमान 2035 तक कार्य करना शुरू करेगा। मानव जनित जलवायु परिवर्तन में विमानन उत्सर्जन का पाँच प्रतिशत योगदान है, इसलिए हाइड्रोजन जैसे स्वच्छ विमान ईंधन की ओर स्थानांतरित होना आवश्यक है। इस मॉडल को सफल बनाने के लिए हवाई अड्डों को हाइड्रोजन ईंधन भरने के बुनियादी ढांचे को अपनाना होगा। साथ ही सरकारों को महत्वाकांक्षी उद्देश्यों को अपनाने में रुचि दिखानी चाहिए। एयरबस द्वारा डिजाइन और निर्मित किया गया हाइड्रोजन विमान पहला वाणिज्यिक हाइड्रोजन संचालित विमान है। इससे पहले रूसी निर्माता टुपोलेव ने टी यू वन फिफ्टी फोर नामक एक प्रोटोटाइप का निर्माण किया था। यह पहला प्रायोगिक विमान था जो तरल नाइट्रोजन पर संचालित था। हालाँकि हाइड्रोजन एक स्वच्छ ईंधन है यह जीवाश्म ईंधन की तुलना में अधिक महँगा है, क्योंकि हाइड्रोजन को ईंधन के रूप में उपयोग करने में कई बाधाएँ हैं। हाइड्रोजन सबसे हल्का तत्व है और इसलिए ऊपरी वायुमंडल की ओर बहुत आसानी से निकल जाता है और इसलिए यह दुर्लभ ही शुद्ध रूप में पाया जाता है। हाइड्रोजन आमतौर पर मीथेन से या पानी के इलेक्ट्रोलिसिस से उत्पन्न होता है। 2020 में हाइड्रोजन मुख्य रूप से जीवाश्म ईंधन, कोयला गैसीकरण या मीथेन के आंशिक ऑक्सीकरण द्वारा उत्पादित किया जाता है। इन तीनों में से स्टीम मीथेन रिफॉर्मिंग 2020 में मौजूदा प्रमुख तकनीक है। हालाँकि यह तकनीक वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड छोड़ती है। दुनिया का सबसे बड़ा हाइड्रोजन उत्पादन केंद्र फुकुशिमा हाइड्रोजन ऊर्जा अनुसंधान क्षेत्र है, जो जापान में स्थित है। तो इस अंक में इतना ही। धन्यवाद।